एशे छे नोतुन शीशु ताके छेरे दीते हवेश थान। आजकाल हर हामेशाई PC कमपोनेंट एबोग नित्त नोतुन लाप्टोप एक ब्रैंड बांगो देशे ढूपछे। आई मिन शस्तार तीनव स्थाबलते जा भुझायार की। जाहिए होक बाग्लादेशे रिसेंटली एंट्री नियेचे चायनार वन अब दो मोस्टेलिंग लाप्टोप ब्रैंड थान्डार बॉट जार ऑफिशाल इंपोर्टर ब्रिस्टाइल इलेक्रोनिक। तारा मदेरके पाठी हेचे तादेर EGAR E1 मोडेल ए लाप्टोप ता दुई बच्छरेर वारेंटी सम्बलीतो एई लाप्टोप तार दाम होच्छे चुवात तुरहाजार नॉइशोडाका। प्रतमें बोले राखा भालो एट आक्टा कैजुवाल लाप्टोप आप्टेरा जारा गेमिंग परफोर्फोर्मेंस बा हाइली प्रोडक्टिव की चो खुच्छेन। प्रोबले नॉट दाट थिंग। एज़े कैजुवाल लाप्टोप एटा ओफिस गोईंग देरके कटो टोको सार्फ करते पारे एज़े स्टूडेंट आपनी एई लाप्टोप थेके की-की एक्सपेक्ट करें तानी आक्टा पुरिश्का धारणा नेयार्चेस्टा कोरबो। अप्रदेश आत्याचिया में ओरोनो जाबान अप्रदेशन पीसी बिल्लार बांग्लादेश। थान्डार बॉट 2014 शालेर प्रतिष्ठीत एक्टा चाइनीज कमपानी जारा बिभिन्न धरणे पेरिफेराल्स जमन माउस, कीबोर्ड, गेमपैड इत्त्यादीर पाशाबासी मोनीटर एबंग लाप्टोप हो प्रस्तुत कोरे थाके। अलेक्स्प्रेसेर बिशक्का एक्टा सेग्मेंटे तादेर पोडाइट गुलो टपसेलार, कॉम्पिटिटिफ प्राइसिंग एबंग पार्फोर्मेसेर जोनो तारा मार्केटे खुब जुरूतुई ख्याती अर्जन कोरे नै, तादेर वेबसाइट उनुझे तादेर प् 55,000 टाकार आशे पासे की-की धरनेर क्याजुआल कर्प्रेट लाप्टाप बाजारे पाओ जाए, एक्टा समय कोर आई 5 प्रोसेसरे लाप्टाप गुलो पंचारन हजारे आमरा देख्ते वे ताम, पईशो टी थागे सोत्तुरे जीप्यू जुक्त मोडेल गुलो पाओ ज हाइब्रीड आर्किटेक्ट्रेक्चारे कारोने एई प्राइस्ट्रेंजे आमरा आखोन 6-Core, इवेन 10-Core i3 टाइप पेर प्रोसेसरो देख्ते बाच्छी, प्रतमी एसुस भीवोबुकेट दुटो मोडेल रहे छे, दुटो ती 8GB RAM, दामेर प्रोसेसर स्पेक्से रहे छ एटे, एर परी आछे HP राक्टा Ryzen 5 56 25U, एटाओ 6-Core 12-Core U-Series एर प्रोसेसर, एटे ओ रहे छे 8GB, एर परे आरो आछे 12-Generation 10-Core 12-Core i5 35U प्रोसेसर जुक्तो Lenovo ओ SRR दुटा लाप्टोप, प्रत्तेक्टाती रहे छे 8GB RAM, प्राइ एकी दामे आबार MSI 16GB RAM ओ 10-Core 12-Core i i5 लाप्टोप रहे छे, बाजेट शोत्तूर थेका 80,000 होले Ryzen 7 5700U, एबों 8-Core 16-Core 12-Core 12-Core iGPU दिए लेनोवर एक्टा मोडेल रहे छे, आर एई बाजेटेर एक मात्र डेडिकेटेर GPU जुक्तो लाप्टोप इसेवे लेनोवर 11-Gen, कोर i5 एर एक्टा मोडेल रहे छे, HP 255 G8 रहे छे, Ryzen 5 5500U दिए, 8GB ओ 16GB वेरियेंटेर दाम 66,000 ओ 69,000, एकी दामे Dell Inspiron 15 3525 रहे छे, आरेक्टु बेटार प्रोसेसरे शाथे, एई टाकाई लप्टोप कीने बाकी टाकाई चाहिले शर्टूर दिते पारें, आबार बहात्तूर आजारे HP G9 मोडेल दी रहे छे, टेन कोरेर 6 i5 प्रोसेसर दिए, बाजेट जोदिए 80,000 ताकार काछाका ची हुआ, ताहले 13 जेन कोर i5 जेटीकीना 8 को 1230 शाथे आशे, शेटा पाओ जाबे, जाहिए होक शोत्तूर थेके 80,000 ताका रेंजेर मोड थेक लेटेस जनारेशनेर प्रोसेसर दिए, लेप्टोप दुई जेनरेशन पूराणो 11 जेनेर 4 कोर, एबों 8 थेडेर 1195 G7 प्रोसेसर, शुतरांग सेम प्राइस रेंजे, अनेक बेटा-बेटार प्रोसेसर काचा-काची दामी पाओ जाच्छे, विशुकरे इन्टिलर 12 वेबों 13 जेन बाद दिले परे AMD Ryzen 5000 सीरीस किन्तु, एई 11 जेनके भालोरकोम नाकानी चुबानी खाईये चेक समय, माल्टी कोर्तों बटी, सिंगेल कोरेओ, आजकाल कार प्रसोसर थे केटा पीछी ही ठाकबे, तबे द्याखाजाक सामने की होए, सेस्पर्जन तो EGAR-E1 कोथाई गिए ठाके, स्पेक्स परजाल चनाशे, शेवार श बंगलादेशे अनेक लेपटप ब्रेंडर अफिसियल इंपोर्टार रोएचे, आबार अनेकी अफिसियली ओफिस निए बंगलादेशे बिजनेस अपरेट कोर्ते से, विद त्यार अथराइज इंपोर्टार्स, कि तो कारो वारेंटी करडे डिरेक्ट इरुकम बंगलाद ब्लैक, एबाँ मैट फिनिश दिया रोएचे, एबाँ हालका फिंगर प्रिंटेर छ्वा दाखा जाचे, लीडेट ठीक माच खाने थांडा रोबोटेर लोगो दिया रोएचे, जाइट एक्टा हेलमेटर मातो, पूरो पूरी मेटाल बोड़ी राप्टाप टाई फ्लेक् कर लो, एलॉमिनियाम बेश टार्डी इटे बोजा जाचे, माच खाने तो फ्लेक्स थाक भी, एकदम नीचेर दीके फेंज देखा जाचे, डान पास, बाम पासे एगुलो प्रभबली स्पीकार, आरेखाने लेखार होएचे, नोटबुक, कॉम्प्यूटर, मॉडेल नेम, इगर E1, DC input 19V, 2.37A, नोन प्रोफेशनल्स रुनो ट्राइटु टेक डाउन और रिपेर इट, मेड इन चायना, मैनुफेक्चरड बाई, किंग जाओ थांडर रोबोट टेक्नोलोजी को लिमिटे, एबार लेप्टप टाके एखाते खोलार चेस्टा करा जा, अलुमिनिया फेल, फुटेस्टे फेल, नोरे, तीब्रो फैनेर बाताशे लाप्टप टाब अभर करा कोठीन हवे, तावे जादेर बाशे एसी रुए छे, एबाँ स्वीगे खुब बेची फैनेर प्रेशार थाके ना, तादेर जोन नहाय तो, समसर हर कथा ना, बेश मिनिमाम बेजल, टॉपेट दीके वेबकेम, वेबकेम एकोनो शाटार देखते पाथ छी ना, निचेर दीके थांडर रोबोट लोगो, बाम पासे पावर बाटोन, डान पासे माझा माझा माझी दुईतार नोटिफिकेशन लाइट, एपर होचे कीबोर्ड, चिकलेट कीबोर्ड, जेरोकम ह पूरो मेटाल डाक्टा दारून फिल्ड है, एअर फ्लो मेकानिजूम टा होचे निचे दीके एअर इंटेक, ठीक एई स्क्रीन एर लीडेर एई जाए गाटाए आचे एग्जॉस्ट, पूरा टा जूरे ग्रिल्स आसे इखांटेके बेर्वाए, एदिक थेके देके देकल बेड़ा बाम बाम पाशे प्रथमी केंसिंग्टन लोक ता पर इथरनेट पोर्ट ता पर यंक्रो आप्रवाए, एजग कर दा मायक्रो एजडी कार्द रिरार, मायक्रोस्ट वेडार तर दूईता इउसबी तुपएन्ट बाट यूश्बी टा यूस्बी ता पर यूस्ब जरे Core i7-1195-G7 नामे i7 होले हो एते कोर रहे छे मात्र चाट्टा थ्रेड रहे छे आट्टा एटा शही समब प्रोसेसर जगन इंटेल Core i3 ते दुईटा कोर Core i5 एबग 7 ए चाट्टा करनी एम आठेलाम तो एबग भुरी भुरी गोल खेतो जाहे होग प्रोसेसर ट्रा मैक्स क्लोक स्पीड होचे 5 GHz जोदियो ए 5 GHz आदो ओठेकी ना शेटाम रा पर्फोरेंस टेस्ट सेक्रनें गिए देखबु 12 MB कैसे रही प्रोसेसर ट्र ट्रीप होचे 28 जीपी हिशेबेरोएचे दा माइटी इन्टेल आईरिस XC जार स्पेक्सुने लजा पर्दर करनें राम हिशेबेतरोएचे बत्तिर्शो मेखार जे 16GB RAM ए सुविधा जेटाई दुइटा स्लाटें ब्याभरीतो एवेपट्यों बेश उनिक बेशी फाग लैपटोप गुलो डुआल स्लाटे आसलो शाधानोतो ब्रैंड गुलो 8GB RAM दिए कास शेरे दाए स्टोमर्स अपर्ट फूम दे प्रोसेसर स्टोरेज सेक्षोन हो एक फोटा हो किप्टा मी करे नाए थंडर रोबोट पास्वो बारोजी बीर M.2 NVMe तो आछी शाथे आक्ता NVMe slot आछे जाते प्रोजोन मोत और स्टोरेज लागाई ने आजाबे उल्लेखो 11Zen एक्ता Zen 3 प्रोसेसर ताई Zen 4 SSD लागी हो विशेस लाभावेना इंस्टोल SSD स्पीद देख्ते बाच्छेन स्क्रीने डिस्प्रेशे बाए लाप्ताप्त आए देरो चे 15.6 इंचेर Full HD IPS दिस्प्ले इंटा refresh rate 60Hz एलाप टोटार एक्ते USB होच्छे एटार डिस्प्ले बिकाज इटाक्ता IPS डिस्प्ले एबंग एटा एक्टा 80 डिग्री पर जोत्त रोटेट कराव पसीबल होए तर्थेके टर काला डिप्रेशी बेटर डेफिरेटली नॉट दा बेस्ट 36 वाट आवारे लिथियाम आयोन बैटरेशे बैकाप देयार जोन्नो एक मेगापिक्सील एक्टे HD कैम्रा देयार देयार चे उवेबकेम हिशेवे फूल साइजेर बैकलेट कीबोड आर एक्स्पिरियेस होच्छे एमुन एटा चिकलेट कीबोड की ट्रेफल दिस्टेस खरपना किम्तो एटा हाइटो मोटाबूटी डिसेंट आसे चिकलेट कीबोड चिकलेट फिलिंगी देवे एबारे पार्फार्मेंस टेस्ट शुटू करा जा 1195 G7 ते के आमरा की एक्स्पेट कोरते बारी किछ फीडा Cinebench R23 ते आमरा सिंगेल कोरे पेची 1212 पॉइंट एबग माल्टी कोरे पेची 338 पॉइंट्स गेम टेस्टे वैलोरान ते 1080p लो ग्राफिक्स क्वालिटी सेटिंग से आमरा पेची मैक्सिमाम 118 fps, average 132 fps, minimum 89, 1% low 75 CS2 ते 1080p लो सेटिंग से आमरा पेची, maximum 70, average 50, minimum 35, 1% low 23 fps League of Legends से आमरा पेची, low सेटिंग से, maximum 186, average 145, minimum 113, 1% low 103 जायोग एटा gaming laptop ना, एटा एतो fps एतो गेम टेम ख्यालार क्वा था ना, e-sports गेम गुला खुब एटा ग्राफिक सेवी ना, that's why एई धरने लाप्टापर मुद दो एई गेम गुला ख्याला जाये, वोग एटे खुब एटा पेरिशानी ते पोर्ते होया ना, 100, 150 fps एक दो गेमेर जन्नो खुब खाराप एटा बला शुजग ना, और थात एक दोम गेम खेलते बार पेन एमोन ना, तबे AAA गेम गुला एटा मोदेर आन्कोरते गेले ठीक एटा केदे दिपे, तायो दिक्यार ना जाये, थारल टेस्टे स्टे समवाए, आमादेर सिंगेल कोरे, मैक् आजीलेर एक गोल फेरोद्दर मोतो घटोना, किंबर सद्दो सेषवा वर्ल्ड कापे इंडियार दुईरान बाकी थाकते एक्टा विकेट नार मोतो बलते बारें, जाहिए होक एर प्रजगुला होचे, लाप्टाप्तार 180 डिग्री IPS डिस्पले, पर्सो बारो जीबीर SSD, एबंग शाथे एक्टा एक्स्टा SSD स्लोट, जेनुएन विन्डोज, एबंग दुटा स्लोटे 8816GB डुवाल चैनल मेमोरी, एबंग ओवाराल ओती अबस्तुई, एर फूल, मेटाल, ब्लाक, शॉलिद, एक्टा बिल्ड क्वालिटी, एई भावग आपाटा निते पारें, जे, specs-wise, this is not the best laptop, एटा मानती होबे, but feature-wise, एटा मों दे बेच किछ इंटरेस्टिंग व्यापर शापर रहे छे, जामन 16GB मेमोरी, 512GB SSD, एई जिरीश गुला जोदी special कारो दरकार थाके, एई जोनो जोदी आप्रा प्रोसेसरेर पर्फोर्मेंस कंपेंसेट कोरते चान, बि quality, features, एगुला अनेक बेशी, importance पाई, जोदी ओई टाई पे लोग जोनके, आम राइक्टो आड्रिश्टिते देखी, still there are lot of customers, जादेर काछे एगुला इबेशी फोकास पाई, जादेर काछे productivity तेगे basic office applications, day-to-day काच कर्मो, एक्टा PC हातेर काछे थाका, एबों portability एगुला कोट ब्याबहर कोर ले, पेज आवेन पुर्णुटा का छार, इटा तारामा के बोलते बोल से, तैमें बोले दिलाउं